Hello students, welcome to new video. तो इस वीडियो में मैंने सोचा कि थोड़ा Modulus और Argument के ऊपर कुछ एडवांस क्वेश्चंस कराए जाएँ, थोड़े मतलब ऐसे जो थोड़ा दिमाग घुमा देने वाले हों, जिनमें थोड़ा नए कॉन्सेप्ट्स यूज़ करें, थोड़ा हम Complex Number से बाहर उठ के थोड़ा कुछ और एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस जो हमने बचपन में थोड़ा पहले पढ़ा है उसके बारे में थोड़ा उसका यूज़ करके हम Modulus और Argument निकालना सीखे। क्यों? क्योंकि ये दिखने में लग नहीं रहा कि आप इसका Argument डायरेक्ट लिख सकते हो। ई की पावर आयोटा जेड है, थीटा तो है ही नहीं, ये ना ही कोई रियल नंबर है ना ही कुछ है, ये तो पूरा Complex Number है, ये तो इमेजिनरी भी हो सकता है। तो ये इसको निकालना थोड़ा मुश्किल होता है। लॉग ऑफ जेड, कभी आपने सोचा हो कि लॉग के अंदर कोई Complex Number है? नहीं देखा। समथिंग Complex Number का पावर कॉम्प्लेक्स या Complex Number का पावर कॉम्प्लेक्स, ठीक है ना। तो इसके बारे में हम थोड़ा इस, इस वीडियो में देखने वाले हैं। हर वीडियो के लिए बस हमें क्या करना है, उसको कैसे भी करके दो फॉर्म है, थोड़ा नोट लिख लेते हैं। हमको z को जो भी ये, ये पूरा पूरा z है, मान लो z x को z1 बोल देते हैं, ठीक है ना। तो जो भी z1 होगा ना उसको कैसे ना कैसे करके x प्लस आयोटा y के फॉर्म में लाना पड़ेगा, और ये तुम्हारे पूरे कैलकुलेशन के ऊपर है, और r e की पावर आयोटा थीटा के फॉर्म में लाना पड़ेगा, ठीक है। इन दोनों के फॉर्म में लाना पड़ेगा, किसी ना किसी एक फॉर्म में ला दो, ये तुमको कैलकुलेशन करते समय पता चलेगा कि किस फॉर्म में लाना है, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है e की पावर आयोटा z। अब यहाँ से तुम्हारे पास दो दो चीजें बन सकती हैं, या तो इसी फॉर्म में आ जाए या इसी फॉर्म में आ जाए। पहले हम क्या करेंगे, z जो भी होगा ना, जो अंदर z होगा, जो वेरिएबल z होगा, उसको r e की पावर आयोटा थीटा पुट कर दो, ठीक है। तो e की power iota times r e की पावर आयोटा थीटा, ये देखा, e की पावर आयोटा थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर एक और चीज है, इसको ये भी लिख सकते हैं ना, cos theta plus iota sin theta, Euler form, ये तो लिख ही सकते हैं। इसको इसमें पुट करो ताकि तुम्हारे लिए थोड़ा मल्टीप्लिकेशन आसान हो जाए, ठीक है। तो r cos theta plus iota r sin theta, दिख गया। अब आई मल्टीप्लाई करो अंदर, तो क्या दिखेगा, e की power iota r cos theta plus iota square हो जाएगा, तो वो क्या होगा, माइनस आर साइन थीटा। अब देखो इसमें कुछ कुछ तुम्हें दिख रहा है, ये पूरा का पूरा एक तुम्हारा आयोटा थीटा के फॉर्म में बन रहा है और ये कुछ कांस्टेंट बन रहा है ई की पावर। तो देखो ये देखो ई की power minus r sine theta, इसको मैं अलग कर दिया, इसको मैंने पावर से ही अलग कर दिया, मल्टीप्लाइड बाई, क्योंकि ये प्लस है ना तो मल्टीप्लिकेशन में लिख सकते हैं हम, ई की power iota r cos theta. क्या दिखाइए, कुछ तो दिख रहा है ना, r cos theta, r cos theta क्या है, कोई कांस्टेंट है, कुछ तो कांस्टेंट देगा ये, तो ये रेडियन में कुछ वैल्यू ला देगा, ठीक है।
ये देखो ई की power minus r r sine theta, ये कुछ भी हो, ई की वैल्यू जो भी होती है, ग्राफ अगर तुमने देखा हो ई की पावर एक्स, तो वो हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देता है, ठीक है ना, ई की पावर एक्स। तो ये तो पॉजिटिव वैल्यू हो गया। तो क्या ये तुम्हें कुछ कुछ ऐसा दिख रहा है, आर ई की पावर आयोटा थीटा कुछ कुछ दे रहा है, ये देखो ये आर पॉजिटिव है और कुछ रियल वैल्यू दे रहा है। देखो थीटा ये भी कुछ ना कुछ पॉजिटिव वैल्यू दे रहा है, कोई Complex नंबर नहीं दे रहा है। हमने इसको ऐसे ऐसे पे क्यों नहीं डायरेक्ट बोल दिया कि इसका जो Modulus है ये वन दिख रहा है और थीटा तुम्हारा जेड दिख रहा है, तो हमें और Argument हमारा जेड दिख रहा है। क्या Argument जेड कोई Complex नंबर होता है? नहीं, इसलिए हमने इसको डायरेक्ट नहीं लिखा। बट यहाँ हम लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि जो आर कॉस थीटा है ना, ये तुम्हारा कोई Complex नंबर नहीं है, कोई रियल नंबर है और ये रेडियन कुछ दे देगा आगे चल के, ठीक है। तो यहाँ से हमें कुछ दिखा, अब मैं इसे मिटाता हूँ। तो यहाँ से हम डायरेक्ट लिख सकते हैं नीचे आके, नीचे आके अब ये जो z हमने z1 हमने निकाला है, यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ से हम बोल सकते हैं कि इसका जो Modulus होगा, जो गिवन Modulus ऑफ ई की पावर आयोटा जेड, इसको सॉल्व करके हमने निकाला यहाँ पर, वो क्या होगा, ई की power minus r sine theta, ठीक है। और उसका Argument क्या होगा, Argument ऑफ ई की पावर आयोटा जेड क्या होगा, वो क्या होगा, ई की पावर आयोटा और उसका कोएफिशिएंट जो होता है, आयोटा का कोएफिशिएंट क्या होता है, आर कॉस थीटा। दिख गया। हमने क्या किया, हमने इसको z था, z हमें दिया हुआ था आर ई की पावर आयोटा थीटा, उसको हमने पुट किया इसमें और हमने कैलकुलेशन किया, थोड़ा प्लस माइनस किया और कैसे भी करके इसको आर ई की पावर आयोटा थीटा में ला दिया। तो या तो इसमें ला दो या फिर ऐसे कैलकुलेशन करते करते तुम्हें दिखेगा कहीं एक्स प्लस आयोटा वाई के फॉर्म में आ रहा है, तो वहां से तुम Modulus और Argument लिख सकते हो, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है तुम्हारा लॉग ऑफ जेड, ठीक है। तो जेड तो तुम्हारा ऑलरेडी दिया हुआ है आर ई की पावर आयोटा थीटा। अब ये तो दिखने में भी नहीं दिख रहा है, ये तो पहले दिख भी रहा था, पहला क्वेश्चन तो ई की पावर आयोटा थीटा ये तो दिख भी रहा था, ये तो दिख भी नहीं रहा कि cos x plus sine x कुछ तो दिख नहीं रहा। तो इसको हम क्या करेंगे, सिंपली पहले ये पुट करेंगे, कुछ नहीं देखना है, बस ये पुट करना है। तो लॉग ऑफ आर ई की पावर आयोटा थीटा दिखा, और ये बेस ई है, लॉग ऑफ बेस ई, ठीक है, ये बेस ई है, एल एन में बोल देता हूँ आगे से, L N times R E की पावर आयोटा थीटा। जिन्होंने लॉग पढ़ा है उन्हें प्रॉपर्टी पता होगी कि अभी मैंने कुछ दो तीन वीडियो से बताने चालू किया, तो log of A plus B क्या होता है, sorry log of A multiplied by B, sorry sorry log of A multiplied by B क्या होता है, लॉग टूट जाता है और प्लस होने लगता है, ठीक है, लॉग ऑफ बी, ठीक है। वैसे डिवीजन में तुम्हारा L N A by B क्या होता है, L N A minus L N B. ये जिनको नहीं पता मैं उनके लिए बता रहा हूँ, बाकी लोग आगे वीडियो स्किप कर लो, ठीक है। और लॉग ऑफ ए की पावर समथिंग एन दिया हुआ है, तो ये क्या होगा, n times log of A, ठीक है। ये बेसिक प्रॉपर्टी होती है। अब देखो इसको यहाँ यूज करो, देखो ये मल्टीप्लाई में है, इन दोनों को अलग किया मैंने, L N R plus L N E की पावर आयोटा थीटा। अब देखो ये पावर में है, तो ये दिख रहा है L N R plus iota theta multiplied by L N E, और एल एन ई जो भी बेस होता है ना, लॉग ऑफ बेस अगर ए है और अंदर भी ये बेस की वैल्यू आ जाए ना तो ये वैल्यू वन हो जाती है। यहाँ पर बेस क्या था, ई था, ठीक है, और अंदर भी ई आ गया तो ये वैल्यू वन हो जाती है, ठीक है, ये याद होना चाहिए, ठीक है। तो L N R plus iota theta, या ये क्या क्या कुछ एक्स प्लस आयोटा वाई के फॉर्म में बन रहा है? हाँ बन रहा है, क्यों? क्योंकि आर पॉजिटिव है तुम्हारा, आर जो इसमें होता है ये पॉजिटिव होता है, तो एल एन आर भी कुछ कुछ पॉजिटिव देगा, ठीक है, तो ये तो सेटिस्फाई हो गया। थीटा, थीटा भी तो कुछ रेडियन में होता है, ये भी पॉजिटिव होता है, तो क्या होगा, एक्स प्लस आयोटा वाई के फॉर्म में दिखा, क्योंकि एक्स कॉमा वाई तुम्हारा रियल नंबर का कुछ एलिमेंट होता है, ठीक है। तो ये तुम्हारा एक नया जेड वन बन गया जो कि लॉग जेड था, इसको हमने सॉल्व करके निकाला। तो यहाँ पर से तुम डायरेक्ट अब Modulus निकालना हो, Modulus ऑफ जेड वन क्या होगा, अंडर रूट लॉग आर का whole square plus theta square, ये होगा Modulus ऑफ जेड वन, ठीक है। मॉड और Argument तुम्हें ऐसे निकालना हो तो उसमें तुम्हें साइन देखना पड़ेगा कि लॉग आर तुम्हारा क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है कि नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। तो Argument निकालने के लिए वही tan inverse y by x करना पड़ेगा, वाई इधर क्या होगा थीटा और एक्स क्या होगा एल एन आर, ठीक है। अब प्लस पाई करना है कि नहीं करना है वो तो डिपेंड करेगा तुम्हारा साइन के ऊपर, ठीक है। ये हो गया। अब थर्ड क्वेश्चन ऐसे ही करते हैं, थर्ड क्वेश्चन करते हैं। ये देखो root three minus iota by two, अब देखो जेड वन इक्वल्स टू कुछ दिया है root three minus iota by two की पावर जेड, ठीक है, समथिंग ऑफ कॉम्प्लेक्स की पावर कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसको फिर से कॉम्प्लेक्स की नंबर, कॉम्प्लेक्स के टाइप चेंज करेंगे इस तरह कुछ, जो पहले क्वेश्चन में हमने किया था, ई की पावर आयोटा जेड था ना, ई की ये भी तो कुछ कॉम्प्लेक्स का पावर जेड था ना, तो कॉम्प्लेक्स की पावर जेड है, तो पहले हम इसको कॉम्प्लेक्स में चेंज करेंगे। कैसे चेंज करेंगे, इसको पोलर फॉर्म में चेंज करेंगे, क्योंकि पोलर फॉर्म में थोड़ा पावर्स में आ जाता है ना, तो वहां पर थोड़ा तुम्हें कैलकुलेशन कम पड़ता है। तो root three minus iota by two, इसको जो चेक करना, इसका पूरा निकालना, ये आएगा तुम्हारा, ये पड़ रहा है तुम्हारा फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो ये आएगा तुम्हारा रूट थ्री बाई टू, इसका वैल्यू आएगा वन मल्टीप्लाइड बाई ई की power iota minus pi by six, ठीक है। इसको निकालना, ये आ जाएगा इतना, ठीक है। मैं यहाँ मिटा दे रहा हूँ क्योंकि इसका Modulus सिंपल दिख रहा है वन है, ठीक है। रूट थ्री बाई टू और वन बाई टू दोनों का स्क्वायर करोगे वन आ जाएगा। तो यहाँ से तुम्हें दिख रहा है कि ये है तुम्हारा ई की power minus iota pi by six thirty degree की पावर जेड, और जेड को हमने क्या बोला था लिखने के लिए, आर ई की पावर आयोटा थीटा, ठीक है। अब वो अंदर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो minus iota pi by six पहले वाले क्वेश्चन की तरह दिख रहा है, मल्टीप्लाइड बाई आर ई की पावर आयोटा थीटा दिख रहा है। फिर से ई की पावर आयोटा थीटा को हम फिर cos theta plus iota sine theta में लिख सकते हैं। ये क्या होगा, minus iota pi by six multiplied by r into cos theta plus iota sine theta. ये हम आगे बढ़ रहे हैं इसके आगे, देखो ई की power minus pi by six into r, इसको इधर ही रहने दो, आयोटा को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या होगा आयोटा कॉस थीटा, ठीक है।
माइनस साइन थीटा, क्योंकि आयोटा आयोटा स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अगेन ये कुछ कुछ दिख रहा है, कुछ कुछ दिख रहा है, ई की पावर में कुछ आयोटा के, कुछ आयोटा वाले कोएफिशिएंट्स होंगे और कुछ कांस्टेंट वाले। कांस्टेंट वाले एक जगह लिख लो, वो होगा तुम्हारा pi by six r sine theta, इसको मैंने अलग कर दिया, और एक होगा ई की power minus pi by six r into iota cos theta, या फिर इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिखो तो ई की power iota pi r sine theta by six multiplied by e की power minus iota times pi r cos theta by six. दिखा कुछ? ये देखो, ये कुछ ग्रेटर देन ज़ीरो होगा क्योंकि ई की पावर कांस्टेंट, कुछ कांस्टेंट या कुछ मतलब रियल वैल्यू, वो तुम्हारा कुछ ना कुछ पॉजिटिव देगा, तो ये तुम्हारा तो Modulus हो गया तुम्हारा। और ये देखो ई की पावर आयोटा का कोएफिशिएंट, आयोटा का कोएफिशिएंट माइनस ऑफ दिस, तो यहाँ से तुम्हें इसका Modulus दिख गया और Argument दिख गया। Modulus तुम्हारा क्या आएगा इसका, ई की power pi r sine theta by six, ये तुम्हारा Modulus हो गया। Argument क्या होगा, आयोटा का कोएफिशिएंट वो क्या था, minus of pi r cos theta by six, ठीक है, सिंपल, क्योंकि आर ई की पावर आयोटा थीटा में दिख गया था। अब अगला चौथा क्वेश्चन जो तुमने ऊपर देखा होगा वो ये होगा रूट थ्री माइनस वन की पावर जेड, ये कुछ जेड वन है, इसको भी हम वही करेंगे। अब देखो इस, अब इसमें क्या ना, यही है, सेम यही है, बाई टू नहीं है बस, यहाँ बाई टू होने से इसका Modulus वन हो जा रहा था। अब देखो इसका Modulus होगा तुम्हारा टू, तो जेड वन इक्वल्स टू ये होगा टू टाइम्स ई की power iota minus pi by six, ठीक है, का power r cos theta plus iota r sine theta. अब हम पहले क्या कर रहे थे, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर रहे थे और हम यहाँ से हम कैरी फॉरवर्ड कर ले रहे थे। तो पहले क्या आ रहा था, वन की power r cos theta plus r sine theta, iota r sine theta, तो इससे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा था, बट अब वन की जगह टू हो गया है, अब ये भी तो कुछ वैल्यू देने लगेगा ना, तो यहाँ दिक्कत हो गया। तो अब यहाँ पर हम नया तरीका समझेंगे। नया तरीका क्या है, z one equals to two e की power minus iota pi by six है ना, की पावर जेड है, लॉग ले लो दोनों साइड, तो इसको हम बोलेंगे log of z one equals to log of z one. अब ये पावर में है और ये बेस है, तो दोनों को अलग अलग हम कर सकते हैं। ये क्या होगा, z times log of two multiplied by e की power minus iota pi by six, जो भी मैंने ऊपर बताया था कि पावर वाला बाहर आ जाता है पावर, और ये अंदर ऐसे रहेगा। अब देखो फिर से यहाँ मल्टीप्लीकेशन है तो प्लस में बदल जाएगा वो, अगर, अगर हम उसे तोड़ेंगे तो क्या आएगा, z times log of two minus sorry plus log of e की power minus iota pi by six. फिर से देखो यहाँ ई की पावर समथिंग है तो ये बाहर आ जाएगा और लॉग ई वन हो जाएगा, बेस ई है ये जितना जितना भी हम कैलकुलेशन अभी कर रहे हैं। तो लॉग ऑफ ये पूरा मल्टीप्लाई में था, ठीक है, लॉग ऑफ टू ये टू है, minus iota pi by six into log e, log e one हो जाएगा फिर, ठीक है।
अब देखो ये क्या दिख रहा है, log of base e z one equals to z one z times log two minus iota times pi by six into z. अब यहाँ z को थोड़ी देर के लिए r cos theta plus iota sine theta put करो, ठीक है ना, ये थोड़ा बड़ा जा रहा है, ठीक है। तो देखो ये देखो और ये देखो, दो दो वैल्यूज हो गई, r cos theta plus iota sine theta multiplied by log two minus iota pi by six z multiplied by कुछ कॉम्प्लेक्स मल्टीप्लाइड बाई कॉम्प्लेक्स है। अब चलो मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पर जल्दी जल्दी। देखो ये इसका मल्टीप्लाई पूरे हम करते हैं तो r cos theta log two, ठीक है, plus r cos theta minus iota pi by six, ठीक है, ये एक जगह आयोटा का कोएफिशिएंट हो गया, फिर iota times log two sine theta, ठीक है। अब देखो यहाँ देखो आयोटा आयोटा मल्टीप्लाई हुआ, ठीक है, माइनस वन हो जाएगा और माइनस ऑलरेडी है तो प्लस वन हो जाएगा, तो ये होगा sine theta pi by six, pi by six अलग है, ठीक है ना। तो अब यहाँ से तुमने आयोटा का, आयोटा के कोएफिशिएंट को एक पास लिया और कांस्टेंट वालों को एक पास लिया, तो ये होगा r cos theta log two, ठीक है, plus pi by six sine theta, ठीक है, इस वाले को इधर लाया, प्लस आयोटा टाइम्स आयोटा वाले कोएफिशिएंट को एक पास किया, log two sine theta minus r pi by six into cos theta, ये एक जगह कर लिया हमने, ठीक है, ये वाला। अब देखो यहाँ पर ये बैठ देख रहा है कि लॉग ई की पावर जेड वन है और हमें निकालना तो जेड वन है। अब जेड वन जैसे करोगे तो इसको कैसे करना होता है, ई की पावर समथिंग कर दोगे तो ये z one equals to e की पावर ये हो जाएगा, ये पूरा, ठीक है ना। जिनको लॉग आता है, लॉगरिदम आता है वो अच्छे से कर लेंगे, जिनको नहीं आता वो थोड़ा रुक जाओ, थोड़ी देर बाद अगर लॉगरिदम पढ़ोगे तो अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। तो ये होगा r cos theta log two plus pi by six sine theta, इसको अलग कर देंगे हम, पावर में है। अब ये देखो ये पूरा ई की पावर समथिंग ये पूरा आएगा। अब उसमें देखो इसमें आयोटा वाले को मैं अलग कर दूंगा और कांस्टेंट वाले को अलग कर दूंगा, तो कांस्टेंट वाला तो अलग हो गया, मल्टीप्लाइड बाई ई की कांस्टेंट नहीं, मेरा कहने का मतलब रियल वाला, क्योंकि ये पूरे रियल है, कुछ भी इनमें आयोटा का कोएफिशिएंट नहीं है तो इसको हम अलग कर देंगे। मल्टीप्लाइड बाई ई की power iota log two sine theta plus sorry minus r pi by six cos theta, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से इसका ये Argument निकल गया, क्या है ये Argument है, और ये देखो ये अंदर रियल वैल्यूज है, रियल वैल्यूज पे ई की पावर एक्स क्या देता है, पॉजिटिव वैल्यू देता है, तो ये क्या होगा, ये तुम्हारा Modulus हो गया। तो ऐसे करना होता है, ठीक है। यहाँ से Modulus और Argument निकल गया इतना थोड़ा, क्योंकि कभी कभार क्वेश्चन में या बोर्ड्स में तुम्हारे अगर ऐसे कुछ क्वेश्चंस पूछ दे तो उसके लिए तुम्हें ये सब करना पड़ेगा, लॉग की वैल्यूज यूज करनी पड़ेंगी, समथिंग कॉम्प्लेक्स की पावर कॉम्प्लेक्स दे दिया है तो उसके लिए ये यूज करना पड़ेगा, कॉम्प्लेक्स की पावर कॉम्प्लेक्स अगर दे दिया है तो कॉम्प्लेक्स की पावर कॉम्प्लेक्स कभी भी दिया है, ठीक है ना, ये कॉम्प्लेक्स की पावर कॉम्प्लेक्स है तो हमेशा लॉग का यूज करना है।
ठीक है ना। हमेशा लॉग का यूज करना जब भी कॉम्प्लेक्स की पावर कॉम्प्लेक्स दिया हो, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इतना ही, हमने बहुत ही अच्छा खासा क्वेश्चंस किए हैं, मतलब इससे टफ लेवल का, मतलब मैं ये, ये थोड़े मतलब कैसे होते हैं, थोड़ा मतलब ज़्यादा कैलकुलेटिव होते हैं, इससे ज़्यादा कैलकुलेटिव कभी भी JEE मेंस और JEE एडवांस में नहीं पूछा जाएगा, तो आप बिंदास रहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, होप करता हूँ कि आपने बहुत अच्छे से समझ आया होगा। फिर आगे हम नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर्स को, हम नए टॉपिक्स को डिस्कवर करेंगे। Okay, keep practising.